आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, we are going to solve this question. In this question given that the roots of, of the quadratic equation x square plus 8x plus 12 equal to 0. ठीक है, हमें एक quadratic equation गिवन है। quadratic equation में क्या गिवन है हमें, x square plus eight x plus twelve equal to zero. हमें इसके रूट्स बना बताने हैं। ठीक है, तो रूट्स बताने के लिए हम इसका क्या करेंगे, इसका फैक्टर मेथड से भी रूट्स निकाल सकते हैं और आप श्रीधराचार्य मेथड से भी निकाल सकते हैं। ठीक है, बहुत सारे मेथड हैं इसके रूट्स निकालने के। मैं अभी यहाँ पे फैक्टर मेथड से निकाल रहा हूँ। तो देखिए फैक्टर मेथड से कैसे रूट निकालते हैं। क्या गिवन है हमें, x square plus eight x plus twelve equal to zero. ठीक है, अब ऐसे दो नंबर ढूंढिए जिनका, जिनको अगर ऐड करें तो एट आए और मल्टीप्लाई करें तो ट्वेल्व आए, तो वो होते हैं टू एंड सिक्स। ठीक है, तो इसको इसमें ही तोड़ देते हैं, x square plus six x plus two x, इनको जब ऐड करेंगे तो इसका मतलब एट एक्स ही है, और plus twelve equal to zero. अब इसके बाद इनमें से और इनमें से जो कॉमन है उसे कॉमन ले लेते हैं। तो इसमें से कॉमन है एक्स, तो यहाँ से एक्स कॉमन लिया तो क्या बच गया, एक्स प्लस सिक्स, और यहाँ से कॉमन है प्लस टू प्लस का टू, तो यहाँ से x plus six equal to zero. ठीक है, अब एक्स प्लस सिक्स इसमें भी है और इसमें भी है, तो यहाँ से एक्स प्लस सिक्स कॉमन आ जाएगा, और यहाँ से क्या, यहाँ पे क्या बचेगा, x plus two equal to zero. अब दो नंबर का मल्टीप्लाई तभी जीरो हो सकता है, या तो वो दोनों ही जीरो हो या फिर उनमें से कोई एक जीरो हो। ठीक है, तो पहले मैं मान लेता हूँ कि x प्लस सिक्स की वैल्यू क्या है, जीरो है, तो यहाँ से x की वैल्यू क्या निकल के आएगी, माइनस सिक्स। ऐसे ही अब मैं एक बार इसको मान लूँगा, x plus two equal to zero है, तो x की वैल्यू क्या निकल के आएगी, minus two. These are the roots. ठीक है, इस quadratic equation के रूट्स क्या हो गए, एक हो गया x equal to minus six, एक हो गया माइनस टू। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, option number second is correct here. Thank you guys.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।